Anant Singh और मेरी दोनों की, दोनों में से किसी की हत्या 200।
दोनों की हत्या कर दी,
अच्छा ये बताइए, हम बोले कि सीसीटीवी सर फुटवेज खंगारिए, क्यों नहीं प्रशासन सीसीटीवी खंगार रही है फुटवेज? सीडीआर उस मोबाइल का क्यों नहीं निकाली? उसको जानबूझ के कि ये मोबाइल चोरी का है और करके इसको जेल भेज दिया कि मामला का निपा। हम ये मामला नीपा पोती नहीं होने देंगे। एफआईआर मेरा पीरबहोर थाना नहीं लिया कि ये लड़का शूटर है। देखिए ये भोला सिंह के घर पर भी रहता है, सबका साथ फोटो है, वांटेड है, ये लोग वांटेड है।
वांटेड। और
नीतीश कुमार की स्थिति खराब हो रही है, उनका दिमाग भी घसक रहा है।
बिहार बोर्ड 10वीं 12वीं के हर विषय के लिए भारतीय भवन का नया उपहार। दो वॉल्यूम में परीक्षा के नए पैटर्न, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के साथ written pass all in one guess paper। तो दिए अपनी परीक्षा की तैयारी को नई रफ्तार रिटन पास गेस पेपर के साथ।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। मोकामा के बाहुबली विधायक Anant Singh, अब उनकी ही जान खतरे में है। जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप, वो Anant Singh जिससे कभी अपराधी जो है वो थर-थर कांपा करते थे और मोकामा में क्या रुतबा है Anant Singh का, अगर आप गए होंगे तो खुद जानते होंगे। लेकिन इन दिनों Anant Singh के प्रकरण में क्या कुछ चल रहा है हम आपको दिखा रहे हैं लगातार। जब Anant Singh कोर्ट पहुंचते हैं तो सरकार को जी भर कर गालियां भी देते हैं, ये भी हम आपको सुना रहे हैं। लेकिन आज एक ऐसा किस्सा, एक ऐसी कहानी जो सुनकर आप दंग रह जाएंगे। आखिर Anant Singh को अब कौन मारना चाहता है, ये एक बड़ी दास्तां है। शुरुआत करेंगे Anant Singh के जो करीबी समर्थक हैं Bantu Singh, जो लगातार आईने की तरह उनके साथ रह रहे हैं। कौन मारना चाह रहा है विधायक जी को आपके?
ललन सिंह, मंत्री नीरज कुमार और ये Mukesh Bhola, जिससे पहले भी हम नाम दिए, हाँ दिए हैं, हाँ सब लोग।
मतलब जितना नाम आप आज तक दोहराते हैं, क्या कुछ हुआ?
अब हुआ 29 तारीख का जो वाक्या है, आप लोग भी कोर्ट जाते थे, विधायक जी का लिए हैं, देखे होंगे कि कितना सुरक्षा था।
हाँ जी जी।
मगर 29 तारीख को विधायक जी गए, न कहीं पीरबहोर थाना थी और ना ही पुलिस लाइन से जो पुलिस पार्टी आती थी, कोई पार्टी नहीं थी। और उस दिन एक बैग विधायक जी नहीं आए थे, आने वाले थे, तो नज़र पड़ गया, वो प्रकाश नाम का एक लड़का था जो भोला सिंह Mukesh सिंह का शूटर है, उस पर नज़र पड़ा कि अरे ये आदमी कोर्ट में क्या कर रहा है। तो जैसे ही
यानी आप पहले ही शुरू से हम बात कर रहे हैं, जब आप दो लोगों का नाम ले रहे हो और आप कह रहे हैं शूटर है, कैसे प्रूफ हो रहा है कि वो शूटर है?
हाँ कैसे है ये देखिए, ये देखिए फोटो सारा
देखिए तस्वीरों के साथ कहीं ना कहीं,
सारा देखिए, दारू के साथ है और कहता है कि हम बहुत शरीफ हैं। देखिए मोबाइल भवन में
मतलब इन तस्वीरों के माध्यम से कहीं ना कहीं शराबबंदी की भी पोल खुल रही है।
सबकी तो नहीं तो उम्र है इसका कितना है, इधरे के न है, देखिए ना आप कितना उम्र है, अभी मिलाइए वो चेहरा मिलाइए सब एक के है, पहले की कैसे होगा?
इधर की है कि 15 की पहले की है? जी
आप इसका Facebook सब डिलीट कर दिया ये, हाँ टोटल चीज नहीं।
जी। और गिरफ्तारी इसी की हुई है।
गिरफ्तारी इसके साथ एक राजा नाम का लड़का था जो मुजफ्फरपुर का था। ये लड़का तो भोला सिंह का है, पंडारक का है, जिसका पप्पू मेहता के जो पप्पू मेहता हत्या हुआ है उसमें भी इसका नाम है।
जी
और इसने कल एक चैनल में बयान दिया कि मैं शूटर नहीं हूँ, मैं भोला सिंह को नहीं जानता हूँ, कुछ नहीं जानता, और विधायक जी के बारे में बहुत अपशब्द बोला।
जी।
वो अब मैं यही माध्यम से बताना चाह रहा था कि सीसीटीवी जो फुटवेज पप्पू मेहता का जो हत्या हुआ है, ये सूर्य प्रकाश है और ये प्रकाश है और ये सब मोबाइल भवन का फोटो है, आप जाके मोबाइल भवन के अंदर देखिए। और लिपि सिंह जो एएसपी हैं, उन्होंने भी मोबाइल भवन को कहा था कि कुख्यात अपराधियों का वहाँ अड्डा है और वहाँ से 2 अपराधी को पकड़ा भी था। और इसका कहना था ये लड़का का, प्रकाश का, कि हम कल कोर्ट गए थे पता करने के लिए कि वो डब्लू का जो है सो कि क्या डेट है। डेट तो फोन से भी मुंशी पूछता है, कोर्ट जाने की तो जरूरत नहीं है पंडारक से इतना दूर आने की।
तो उस दिन हुआ यही कि आप लोगों ने पकड़ लिया था
एओ को पकड़ा, पुलिस का कोर्ट भी पकड़ा, हम लोग थाना में ले जाके दे दिए, मगर पुलिस की मिली भगत के कारण उसको नहीं, उसका कुछ नहीं मिला।
तो उसके पास से कुछ मिला लाइसेंस
ये लड़का भाग गया, पिस्टल इसी लड़के के पास था। तो यही मेरा कहना है कि 3 दिन के बाद इसने क्यों बयान दिया। इसने फिर सब सिखाए ललन सिंह नीरज के ऐसे ऐसे जाके तुम बोलो,
नहीं? तो इस बात की पुष्टि आप कैसे कर रहे हैं कि आखिर सिखाया गया होगा?
तो 3 दिन के बाद आओ के सिखावेगा इसको। ये जैसा बोल रहा है, आप भी एगो मीडिया में देखिएगा कि जैसा ही बोल रहा है, मेरे बारे में बोल रहा है कि इस पर Bantu Singh पर छेड़खानी का केस है, राजू बिल्डर का ही घर हड़प ले है, पत्रकार कांड में ही पत्रकार को पीटा है, जेल गया। कहाँ है रे भाई कोई केस, जरा दिखाओ हमको भी तो। कौन राजू बिल्डर किसका घर हड़पे हुए, कहाँ छेड़खानी का मामला है, कहाँ पत्रकार कांड में मेरा मामला है। तो इसको जो सिखाया, ट्रेनिंग दिया, वो गलत ट्रेनिंग दिया, सही ट्रेनिंग नहीं दिया।
मतलब बात तो कुल मिला के यही है कि अगर 29 तारीख को आप लोग सतर्क नहीं रहते तो Anant Singh की
Anant Singh और मेरी दोनों की, दोनों में से किसी की हत्या 200।
दोनों की हत्या कर दी।
अच्छा ये बताइए, हम बोले कि सीसीटीवी सर फुटवेज खंगारिए, क्यों नहीं प्रशासन सीसीटीवी खंगार रही है फुटवेज? सीडीआर उस मोबाइल का क्यों नहीं निकाली? उसको जानबूझ के कि ये मोबाइल चोरी का है और करके इसको जेल भेज दिया कि मामला का नीपा। हम ये मामला नीपा पोती नहीं होने देंगे, बता दे रहे हैं आलोक जी आपको। हम जो बोले हैं सबूत के साथ बोले हैं और फिर सबूत के साथ। कल मैं कोर्ट में केस करने जा रहा हूं, एफआईआर मेरा नहीं लिया, एफआईआर मेरा पीरबहोर थाना नहीं लिया। पहले मैंने उसको एक दरखास्त दिया था कि आप इसकी सत्यता जांच कीजिए। मैंने तो यही दरखास्त दिया इंस्पेक्टर को कि हम इसको पकड़ें, इसकी सत्यता आप जांच किया जाए, मगर इंस्पेक्टर ने ढोल मोल रुक करके इसको जबरदस्ती जेल भेज दिया। मुझे बोला भी कि मैं आपको बुलाऊंगा एसपी साहब के पास आपको, मगर मुझे कोई फ़ोन नहीं किया गया। मैंने ही उनको फ़ोन किया तो मुझे ढोल मोल अपना के उसको कब जेल भेज दिए कुछ पता नहीं। तो मैं आज खुलासा यही किया कि ये लड़का शूटर है। देखिए ये भोला सिंह के घर पर भी रहता है, सब का साथ फोटो है। और इसमें जो है प्रकाश जो पप्पू मेहता हत्याकांड में है, देखिए जो लड़का इसका दोस्त पकड़ाया है, इसी का दोस्त है, ये सारा का नाम ले रहा है। आप लोग इसको खुद देख लीजिएगा, सारा आदमी का नाम कर रहा है कि हम लोग भोला सिंह Mukesh सिंह के लिए काम करते हैं, शूटर का।
मतलब कि एक बार हत्या की है, उसके बाद कार्रवाई हुई है, हालांकि अभी भी बाहर हैं और फिर चले हैं हत्या करने,
हाँ बाहर है, नहीं अंदर नहीं गया, अभी लोग वांटेड है, ये लोग वांटेड है।
वांटेड, और सरेआम पटना में घूम रहे हैं।
पुलिस घूम रहा है, छापा पुलिस मार रहा है, लखीसराय पुलिस, मगर वहाँ की जो लोकल थाना है गुप्त रूप से, जो अथी में नहीं बोलता है उसे भी हम लोग को पुलिस वाला कुछ बोल गए, जो वहाँ का लोकल थाना है पंडारक, वो मिला हुआ है उससे और उसको पहले जानकारी दे देता है। वो लोग कई बार छापा मराया है।
अच्छा चलिए इन सभी बातों को मान लेते हैं।
क्यों हत्या करना चाह रहे हैं आपकी?
हमारी हत्या इसलिए करना चाह रहा है कि हम सारा राजे खोल दे रहे हैं इन लोग के, सब गेमे उल्टा पड़ जा रहा है इन लोग का। और विधायक जी का इसलिए हत्या करना चाह रहा है कि अभी एक ही नेता ये शख्स है कि पूरे बिहार में हर जगह कम से कम 10,000 से ऊपर वोट हर विधानसभा में विधायक जी का है, कम से कम ऐसे तो 40,000 30,000, क्योंकि अभी सब जात के नेता हो गए हैं ये, इसलिए नीतीश कुमार की स्थिति खराब हो रही है, उनका दिमाग भी घसक रहा है। और ललन सिंह को तो पहले बोले अपराधियों को नहीं, इस सबको जेल भेजवाते हैं। अभी तो इनको जेल जाना पड़ेगा। आलोक जी बता दे रहे हैं, हमारे पास बहुत सबूत है।
क्या किए ललन सिंह सांसद हैं, संसदीय में चुनाव जीते हैं,
तो चुनाव तो बेईमानी से जीते हैं, अब तो उसका तो सबूत है ही है, उसका भी सबूत है, तो दे रहे हैं सबूत।
उसका तो कोई सबूत नहीं है।
ऑडियो नहीं सुना है आपको कि हत्या कर दिया, सीएम की तरह निकाला। फिर देखिए जो
तो वो तो लगातार खुलासे कर रहे हैं, अब आगे क्या दिल्ली तक जा रहे हैं क्या?
हाँ दिल्ली तक देखिए, हमने जो है सो माननीय गृह मंत्रालय अमित शाह जी को मैंने लिख के दिया, स्पीड पोस्ट किया है, सारा चीज़ दिए हुए हैं उनको, और उनसे मेल पर समय भी मांगे हैं मिलने का। अब देखिए वो कब समय देते हैं।
अगर समय होगा तो अमित शाह तक जाएंगे, अनंत सिंह की
एकदम हम और मैडम दोनों जाएंगे, हम और मैडम दोनों जाएंगे मिलने के लिए, और उनको सारी बात बताएंगे, सारा चीज़ हम लोग वीडियो वीडियो सब है कुछ भेज दिए हैं वहाँ पर।
दोनों जाएंगे जी।
अब जब समय दें बुलाएंगे आलोक जी तब हम जाएंगे।
देखिए, वो समय अलग था जब अनंत सिंह से लोग कांपा करते थे, लेकिन अब कहीं ना कहीं जो डर है वो अनंत सिंह के समर्थकों में है कि अब जब उनके विधायक जेल में हैं तो बाहर उनकी हत्या कराने की साजिश की जा रही है। और यही एक बड़ी वजह है कि अब कनेक्शन जो है वो अमित शाह तक जुड़ चुका है। ये दिल्ली तक जाएंगे और आवाज़ वहाँ भी बुलंद होगी। LiveCities देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।